Mppsc prelims 2022 की जो एग्ज़ाम डेट है वह 19 जून है। आखिरी के 30 दिन बहुत ही प्रेशर वाले होते हैं, बहुत ही दबाव वाले होते हैं, या फिर मैं सामान्य बात कहूँ तो आखिरी के 30 दिन में एस्पिरेंट्स इतने ज़्यादा घबराहट में होते हैं कि उस 30 दिन को सही से यूटिलाइज नहीं कर पाते, सही से उपयोग नहीं कर पाते। हमारी तैयारी को हम उस शिखर पर नहीं ले जा पाते जिससे कि हम एग्ज़ाम को क्रैक कर जाएं। नमस्कार, मैं देवेंद्र, स्वागत है आपका आज के इस नए सेशन में। दोस्तों, mppsc prelims 2022 की जो एग्ज़ाम डेट है वह 19 जून है। आखिरी के 30 दिन बहुत ही क्रूशियल होते हैं, बहुत ज़्यादा दबाव वाले होते हैं। इस इन दिनों में हमें बहुत ज़्यादा ध्यान से रहना होता है, बहुत ज़्यादा केयरफुली पढ़ाई करना होती है, क्योंकि सबसे ज़्यादा भटकाव इन आखिरी के 30 दिनों में ही होता है। क्यों होता है भटकाव आखिरी के 30 दिनों में? क्योंकि इस समय हमारा फोकस पूरा परिणाम, यानी कि हम जो सोचते हैं कि यदि एग्ज़ाम में सिलेक्शन नहीं हुआ तो क्या होगा, हाँ सिलेक्शन हो गया तो आह हाँ बढ़िया सा घर होगा, बढ़िया सी कार होगी, 10 लोग सलाम ठोकेंगे। ये सारे के सारे जो एग्ज़ाम के रिज़ल्ट हैं वो हमारे माइंड में आने लगते हैं और हमारे दिमाग के अंदर एक प्रेशर क्रिएट होने लगता है, है ना। क्यों प्रेस, प्रेशर क्रिएट होने लगता है कि हमने तो देखा है कि हमारे घर वाले हमसे आस लगाए हुए हैं, 2 साल से पढ़ाई कर रहे हैं, 3 साल से पढ़ाई कर रहे हैं, इस बार पक्का सिलेक्शन लेना ही है। इस प्रकार के दबाव आप पर बना रहता है। तो सबसे पहला काम, रिलैक्स रहिए, दबाव को बिल्कुल सोख जाइए। जैसे कि सोखता होता है ना स्पंज, पानी को सोख लेता है, ऐसे ही दबाव को सोख लीजिए अपने अंदर। बिल्कुल परिणाम के बारे में नहीं सोचना है, जो भी होगा रिजल्ट पॉजिटिव होगा नेगेटिव होगा, हमें कुछ भी नहीं सोचना है। अभी केवल हमारा काम है, केवल हमारा फोकस रहना चाहिए, फोकस रहना चाहिए केवल और केवल पढ़ाई पर, है ना। तो आखिरी के 30 दिनों में हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। नंबर 1 पॉइंट, आपको सबसे पहले डेली 500 ऑब्जेक्टिव सॉल्व करना है। कितने ऑब्जेक्टिव सॉल्व करना है? 500 ऑब्जेक्टिव्स। जो भी आप टाइम पढ़ते हैं, जितना भी आप दिन का टाइम पढ़ते हैं, उस दिन का 40% देंगे आप ऑब्जेक्टिव सॉल्व करने में, ठीक। ऑब्जेक्टिव सॉल्व करने के लिए आप विभिन्न प्रकार के ऑब्जेक्टिव टाइप बुक्स की मदद ले सकते हैं, साथ ही साथ विभिन्न प्रकार की कोचिंगों के आपके टेस्ट सीरीज़ हैं, वो ऑब्जेक्टिव सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे क्वालिटी कंटेंट होना चाहिए, जहां से भी आप ऑब्जेक्टिव लगाएं क्वालिटी वाले होना चाहिए, ठीक। हर कुछ ऑब्जेक्टिव नहीं, अधिक कठिन स्तर के ऑब्जेक्टिव नहीं, पढ़िए और ऑब्जेक्टिव सॉल्व कीजिए, क्योंकि आपने अभी तक सारी तैयारी कर चुके हैं, केवल उस तैयारी को फिनिशिंग टच देना बाकी है, साइन ऑफ करना बाकी है केवल और केवल, ठीक। क्या करिएगा, 500 ऑब्जेक्टिव सॉल्व करना है। ज़्यादा से ज़्यादा 500 ऑब्जेक्टिव सॉल्व करने में आपको 2.5 घंटे का वक्त लगेगा।
ठीक है। इसके बाद जो भी आपने अभी तक पढ़ा है, जो भी आपने अभी तक पढ़ा है उसको केवल और केवल रिवीजन करना है। रिवीजन करिए। सबसे पहले कौन से सब्जेक्ट का रिवीजन करना है, जो आपके छोटे सब्जेक्ट हैं, कौन कौन से छोटे सब्जेक्ट हैं और अधिक वेटेज वाले हैं, छोटे सब्जेक्ट साथ ही साथ जिनका अधिक वेट है, जिनका अधिक महत्व है हमारे mppsc prelims exam में, उनको आपको पहले सॉल्व करना है, पहले रिवाइज कर लेना है। नंबर वन, मध्य प्रदेश, लगभग आपको 25 से लेकर 30 क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, तो मध्य प्रदेश विषय को आप, मध्य प्रदेश सब्जेक्ट को सबसे पहले रिवाइज किए। इसके बाद यूनिट नंबर 10 ऑब्जेक्टिव टाइप जो क्वेश्चन साथ में लगाते रहिए और रिवीजन भी करते रहिए। यूनिट नंबर 10 आयोग की जो यूनिट है उसको सॉल्व करिए। इसके बाद यूनिट नंबर 9 टेक्नोलॉजी वाली आपको ये भी सॉल्व करना है। इसके बाद पॉलिटी और इकोनॉमिक्स की जो यूनिट नंबर 6 है इनको सबसे पहले रिवाइज कर लेना है। इसके बाद आते हैं बड़े सब्जेक्ट, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, साथ ही साथ साइंस यूनिट नंबर 7 जो है वो वाला पोर्शन आपको, और इन सब के साथ साथ डेली आपको करंट अफेयर्स पढ़ते रहना है। डेली करंट अफेयर्स और गेम्स एंड स्पोर्ट्स पढ़ते ही रहना है। ठीक, इस प्रकार से आप पढ़ाई करेंगे। छोटे सब्जेक्ट और अधिक वेटेज वाले सब्जेक्ट पहले रिवाइज कीजिए, बड़े सब्जेक्ट को बाद में रिवाइज कीजिए, डेली करंट अफेयर्स को पढ़ते रहिए। ठीक, इसके बाद क्या नहीं करना है, इस समय आपको विचलित नहीं होना है, डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है। हमारे दोस्त के पास तो ये बुक है, वो इसने इतने ऑब्जेक्टिव सॉल्व कर रहा है, फलां बुक से ऑब्जेक्टिव सॉल्व कर रहा है, आईएएस लेवल की तैयारी कर रहा है। नहीं, आपको डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है, आपको नए नोट्स कलेक्शन नहीं करना है, कोई भी नई किताब बाजार से खरीद कर नहीं लाना है। अभी तक आपने जो लेकर के आए हैं केवल उसे ही पढ़ना है। नई बुक मार्केट से मत खरीद करके लाइए किसी भी सब्जेक्ट की। आपके पास जो सब्जेक्ट रिलेटेड बुक है उसको लेकर के आइए, उसी को पढ़िए, अपने सामने वही बुक रहने दीजिए। इससे होगा क्या, नई बुक लेकर के आएंगे, माइंड पर एक नया प्रेशर बनेगा, नया प्रेशर क्रिएट होगा कि हमें अभी ये बुक भी पढ़ना है, ये बुक भी पढ़ना है, है ना, हमारा अभी इतना पढ़ना बाकी रह गया है। तो ज़बरदस्ती का फालतू का आप क्या करेंगे, अपने माइंड पर एक प्रेशर क्रिएट करेंगे। तो नए नोट्स, नई बुक नहीं लेकर के आना है। क्या करना है, 7 घंटे की नींद मस्ट लेना है। 7 घंटे की नींद आपकी पूरी होना ही चाहिए, क्योंकि माइंड रिलैक्स रहेगा तभी तो आप पूरी ऊर्जा और स्फूर्ति के साथ पढ़ पाएंगे, ताजगी के साथ पढ़ पाएंगे, पूरा रिफ्रेश माइंड होकर के पढ़ पाएंगे। कुछ लोग मैंने देखा है रात रात भर पढ़ते हैं, हाँ, तो रात समय पर पढ़िए, समय पर सोइए, एक क्वालिटी नींद लीजिए, 7 घंटे की गहरी नींद आप लीजिए, आपका दिमाग शांत रहेगा, तनाव रहित रहेगा, है ना। तो ज़्यादा कम समय में आप ज़्यादा याद कर पाएंगे। इसके बाद स्वास्थ्य का बेहतर ध्यान देना है। डेली फ्रूट एक फल आपको खाना है, तला हुआ फास्ट फूड नहीं खाना है एग्ज़ाम टाइम में। यदि अगर तबीयत ख़राब हो गई तो आपको इसका खामियाजा एग्ज़ाम डे में भुगतना पड़ेगा, है ना। फल लीजिए, शुद्ध शाकाहारी और सात्विक भोजन घर पर ही कीजिए, बाहर का खाना मत खाइए। जिन लोगों के पास टिफ़िन लगा हुआ है वो लोग टिफ़िन का खाना खाइए। तला हुआ थोड़े दिन के लिए कह दीजिए कि आप तले हुए भोजन मत ला करके दीजिए हमें, है ना। तो टिफ़िन वाले से आप ये कह सकते हैं। इसके बाद मैंने कहा था कि परिणाम को बिल्कुल भी माइंड के अंदर नहीं आने देना है, क्योंकि अधिकांश समय इन तीस दिनों में हम कहते हैं हाथ पैर फूल जाते हैं। जैसे एग्जाम पेपर पास में आता है हाथ पैर फूलने लगते हैं। क्यों फूलने लगते हैं? हम परिणाम को पहले इमेजिन करने लगते हैं। हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ तो रिश्तेदार क्या कहेंगे, भैया क्या कहेंगे, घर पे क्या कहेंगे। अधिकांश समय ज़्यादातर पढ़ने की जगह हम यही सोचते रहते हैं। आपके अंदर नकारात्मक ऊर्जा बढ़ती जाती है जो कि आपकी पढ़ाई को प्रभावित करती है। बिल्कुल भी इस प्रकार के थॉट्स को दिमाग में मत आने दीजिए, है ना। क्या करना है तो आपको फिर आपको स्वस्थ रहने के लिए आप सुबह जैसे ही उठते हैं थर्टी मिनट्स आपको एक्सरसाइज, योगाभ्यास, प्राणायाम ये सब करना है। क्यों करना है? क्योंकि हमें हमारे शरीर से काम लेना है। जब तक आपका शरीर ठीक तरीके से काम नहीं करेगा आप कैसे उसको यूटिलाइज कर पाएंगे। तो क्या करना है आपको, 500 ऑब्जेक्टिव डेली सॉल्व करने हैं इन 30 दिनों में। रिजल्ट के बारे में बिल्कुल नहीं सोचना है। छोटे सब्जेक्ट का रिवीजन पहले, इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट का रिवीजन पहले, इसके बाद में बड़े और लेंथी सब्जेक्ट जैसे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, साइंस वाले पोर्शन को बाद में रिवाइज करिए। इससे क्या होगा, छोटे सब्जेक्ट जल्दी जल्दी कंप्लीट होंगे और आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा, ठीक। इसके बाद में अच्छी नींद लेना है, स्वास्थ्य का ध्यान देना है और नकारात्मक बातों से बिल्कुल भी नहीं अपने आप को दिमाग के अंदर लेकर के आना है। और एक और चीज़, मोबाइल को पढ़ते टाइम बिल्कुल साइलेंट रखना है। जिसको भी बात करना है पढ़ाई के बाद आपसे बात कर सकता है। अभी आप अधिकारी बनने वाले हैं तो इसके लिए अपने आप को एक प्रकार के नियम में बांधिए कि पढ़ते समय हमें मोबाइल या तो स्विच ऑफ करना है या फिर फ्लाइट मोड पर रखना है, ठीक है। ठीक, तो तैयारी करते रहिए और सफलता को प्राप्त करिए। Wish you all the best.